नमस्कार साथियों, आपका हमारे YouTube channel jugaltechnical में हार्दिक स्वागत है। मैं जुगल राठौर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे baseline assessment online entry सत्र 2022-23 shala darpan staff login से किस प्रकार करनी है, बेसलाइन आकलन की एंट्री किस प्रकार करनी है, उसकी पूरी ऑनलाइन प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं और नंबर किस प्रकार देने हैं और ग्रुप कैसे बनेंगे उसकी भी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो कंप्लीट पूरा वीडियो देख के, और आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि इसी लेटेस्ट जानकारी मैं आपको लगातार देता रहता हूँ। तो शुरू करते हैं। तो देखिए साथियों, जो baseline assessment आपने लिया है उसकी आपको ऑनलाइन फीडिंग करनी है। तो मैं आपको यहाँ पर स्टाफ लॉगिन, जो shala darpan स्टाफ लॉगिन है उससे किस प्रकार करना है उसकी प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको shala darpan स्टाफ लॉगिन जो है लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको जो shala darpan स्टाफ लॉगिन है उसका पेज इस प्रकार नज़र आता है। आपको यहाँ पर थ्री लाइन नज़र आ रही है, देखिए इसी थ्री लाइन पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप थ्री लाइन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन मिलेगा, देखिए R K S M B K। देखिए ये ऑप्शन आपको यहाँ पर अभी शुरू हुआ है। जो baseline assessment है उसकी ऑनलाइन फीडिंग करने के लिए इसी ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, देखिए तो आपको नीचे एक ऑप्शन मिलता है baseline assessment. देखिए यहाँ पर इसी ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर आप अच्छे से पहले इसको रीड कर ले, एक नोट दे रखा है, प्रविष्टि को ध्यान से सेव करें, एक बार डेटा सेव होने के बाद बदलाव संभव नहीं होगा। तो आप यहाँ पर ध्यान दें, जो भी प्रविष्टि आप कर रहे हैं उसको ध्यान से करें। अगर आपने एक बार प्रविष्टि कर दी तो यहाँ पर जो डेटा किया है सेव, उसमें कोई भी बदलाव आप यहाँ पर नहीं कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर baseline assessment entry 2022-23 की आपको करनी है। अब यहाँ पर देखिए आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, पहला है पेंडिंग, दूसरा यहाँ पर फील्ड का और तीसरा है यहाँ पर बोथ का। मैं तीनों ऑप्शन आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए पहला है यहाँ पर पेंडिंग का। तो यहाँ पर देखिए सेक्शन जो है, सेशन अभी चल रहा है 22-23, वो आया हुआ है। क्लास आपकी यहाँ पर देखिए जो आप सेलेक्ट किए हैं, जो क्लास टीचर मैपिंग आपने की है वो क्लासेज यहाँ पर शो होगी। जो कक्षा 3 से 8 तक आपको baseline assessment लेना है, कक्षा 1-2 का यहाँ पर नहीं होगा, यहाँ कक्षा 3 से 8 तक की ही क्लासें शो होगी। तो जिनकी मैपिंग आपने की है क्लास टीचर मैपिंग, वही क्लासेज यहाँ पर शो होगी। और जो अभी तक क्लास टीचर मैपिंग आपने नहीं की है तो सबसे पहले आपको क्लास टीचर मैपिंग करना है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है और अगर आप उसको देखना चाहते हैं तो ऊपर मैं आई बटन पे लिंक दे दूंगा, लिंक पर क्लिक करके आप जो है क्लास टीचर मैपिंग कर सकते हैं। अब यहाँ पर जैसे आपने क्लास टीचर मैपिंग कर रखी है वो कक्षाएँ शो हो जाती हैं। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर कक्षा 4 का उदाहरण आपको बता देता हूँ। तो क्लास 4 मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, सेक्शन है ए बी सी जो भी है वो सेलेक्ट कर लें। और सब्जेक्ट देखिए यहाँ पर यहाँ पर तीन सब्जेक्ट आपको नज़र आएंगे। देखिए हिंदी, इंग्लिश और मैथमेटिक्स। यहाँ पर जो baseline assessment है वो तीन ही सब्जेक्ट का है, हिंदी, इंग्लिश और मैथमेटिक्स। तो तीन ही सब्जेक्ट का आपको baseline assessment जो है नंबर की फीडिंग करनी है। तो यहाँ पर देखिए जैसे उदाहरण के रूप में मैं हिंदी का बता देता हूँ और यहाँ पर आपको सो पर क्लिक कर देना है। और जैसे आप सो पर क्लिक करते हैं तो नीचे आपको उस स्टूडेंट की लिस्ट नज़र आ जाएगी जो स्टूडेंट आपकी क्लास में है, जो क्लास फोर है मैंने सेलेक्ट की है, तो उनके स्टूडेंट के साथ नंबर, उन स्टूडेंट के नेम। और यहाँ पर पीछे आपको दो ऑप्शन नज़र आते हैं, इन दो ऑप्शन को आप अच्छे से समझ लें। पहला ऑप्शन है देखिए यहाँ पर number of correct answer in the baseline assessment. तो जिन स्टूडेंट ने baseline assessment हिंदी में करेक्ट आंसर दिए हैं उनके नंबर आपको यहाँ पर भरने हैं। आपको ध्यान देना है कि जो एक क्वेश्चन है वो एक नंबर का है। जो मैंने पिछला वीडियो बनाया था baseline assessment के पूरे दिशा निर्देश का, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है और वो निर्देश आप जानना चाहते हैं तो उसका भी मैं ऊपर आई बटन पर लिंक दे दूँगा, तो आप लिंक पर क्लिक करके उसकी पूरी जानकारी देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर जो baseline assessment आपने लिया है और उसके जितने भी करेक्ट आंसर स्टूडेंट ने किए हैं उनकी नंबरों की फीडिंग आपको यहाँ पर कर देनी है। जैसे मान लीजिए कि स्टूडेंट ने पंद्रह क्वेश्चन थे और दस या ग्यारह बारह जो भी क्वेश्चन उसने करेक्ट किए हैं तो उनकी आपको यहाँ पर नंबरिंग कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर सजेस्ट दूसरा ऑप्शन है suggest group for the student Hindi. तो यहाँ पर ऑटोमेटिक जैसे आप नंबरों की फीडिंग कर देते हैं तो यहाँ पर जो स्टूडेंट के ये नंबर हैं वो जो ग्रुप हैं उनकी ग्रुप की यहाँ पर ऑटोमेटिक गणना हो जाती है। जो ग्रुप हैं एक और दो, अगर साठ परसेंट से ज़्यादा नंबर उसके आते हैं तो वो ग्रुप एक में रहेगा और साठ परसेंट से कम नंबर उसके आते हैं तो वो ग्रुप दो में वो चला जाएगा। देखिए यहाँ पर, अब यहाँ पर आपको सभी स्टूडेंट के नंबरों की फीडिंग कर देनी है जो करेक्ट क्वेश्चन है उनकी। अब आप यूँ यहाँ पर ध्यान दें कि जो पूर्णांक वगैरह है वो यहाँ पर नहीं है, क्योंकि बेस लाइन के जो जितने क्वेश्चन दे रखे हैं वो एक क्वेश्चन आप मान लें, एक क्वेश्चन का एक नंबर और उस हिसाब से आप यहाँ पर नंबर भर दे तो ऑटोमेटिक गणना हो जाएगी। देखिए मैं आपको यहाँ पर बता भी देता हूँ। जैसे यहाँ पर देखिए मैंने एक बच्चे का यहाँ पर फिल किया हुआ है, तो देखिए यहाँ पर जैसे ही आप फिल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको मैं पहले रीसेट कर देता हूँ। रीसेट करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए फिर से वो वही क्लासेज खुल जाती हैं और यहाँ पर शो पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे शो पर क्लिक करते हैं तो देखिए जिस स्टूडेंट का मैंने फिल किया है, देखिए यहाँ पर इसके करेक्ट क्वेश्चन थे यहाँ पर बारह, देख के यहाँ पर, और जो इसका ग्रुप सजेस्ट किया गया है वो एक किया गया है। देखिए जो भी क्लास फोर की हिंदी की वर्क बुक है उसके जितने भी क्वेश्चन हैं उसमें से स्टूडेंट ने बारह क्वेश्चन जो है सही तरीके से हल किए हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन एक नंबर का है तो। और यहाँ पर देखिए ग्रुप भी उसका सजेस्ट यहाँ पर कर दिया गया है कि ग्रुप वन में इस स्टूडेंट को रखा जाएगा। यहाँ से आपको फिर से रिसेट करना है। देखिए और मैं दूसरा ऑप्शन भी आपको बता देता हूँ, बोथ वाला। देखिए इसी बोथ वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर नीचे शो का बटन दे रखा है, इसी शो पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको दोनों चीज़ें नज़र आ जाएगी, जिन स्टूडेंट के आपने फिल किए हैं और जिन स्टूडेंट की अभी आपने फिल नहीं किया है वो दोनों एक साथ यहाँ पर नज़र आ जाएंगे। आप चाहे तो अलग-अलग भी देख सकते हैं पेंडिंग और फील्ड में जाकर, या फिर आप चाहे तो बहुत दोनों तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैं दोनों तरीके से अब आप यहाँ आपको बता देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर ऐसा नंबर स्टूडेंट का नाम है, जिस स्टूडेंट का आपने कर दिया है। अब देखिए यहाँ पर कोई चेंजेज आप नहीं कर सकते। देखिए ये ब्लर हो चुका है, तो आपको जो फीडिंग करनी है वो सोच समझ के करें। एक बार फीडिंग करने के बाद यहाँ पर कोई बदलाव नहीं हो पाएगा। तो इस प्रकार आप देख लें। अब यहाँ पर सभी स्टूडेंट के करेक्ट क्वेश्चन की आपको जो है एंट्री कर देनी है और यहाँ पर ग्रुप हैं जो वो सजेस्ट कर दिए जाएंगे। तो इस प्रकार ये एक सब्जेक्ट का है। इसी प्रकार अगर आपको दूसरे सब्जेक्ट की एंट्री करनी है तो यहाँ से रीसेट कर लें और यहाँ पर आपको वही क्लास में हिंदी हो गया, इसके बाद आप यहाँ पर मैथमेटिक्स हैं और यहाँ पर अंग्रेजी हैं। देखिए ये आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें और इस प्रकार आपको कर देना है। सो पर आप क्लिक कर दें और इस प्रकार यहाँ पर आपके सामने देखिए स्टूडेंट की लिस्ट नज़र आ जाती है और वही नंबरिंग आपको यहाँ पर जो इंग्लिश के करेक्ट क्वेश्चन है उनके आंसर आपको कितने आंसर सही हैं उनकी नंबर यहाँ पर भर दे और सजेस्ट ग्रुप आपको कर दिया जाएगा। इस प्रकार आपको ग्रुप बना लेने हैं। जो आपने ऑनलाइन नंबरों की फीडिंग की है उसके अकॉर्डिंग आपको ग्रुप मिल जाएंगे। उन स्टूडेंट के ग्रुप बना के आपको आगे का कार्य जो उपचारात्मक शिक्षण है और ग्रुपिंग की जो टीचिंग है वो करवानी है। इस प्रकार आपको एक एक क्लास का यहाँ पर जो आपने क्लास टीचर मैपिंग की है उसका कर सकते हैं। इस प्रकार जो आपकी फर्स्ट क्लास पूरी हो जाती है, इसके बाद आपको सिक्स क्लास या जो भी आपकी क्लास है दूसरी वो भी आप यहाँ पर आसानी से कर सकते हैं। और आपको यहाँ पर सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेना है। देखिए वही तीन सब्जेक्ट है सभी क्लासों में और कक्षा तीन से आठ तक की ही यहाँ पर जो baseline assessment का डाटा खुलेगा। कक्षा एक दो का यहाँ पर जो baseline assessment नहीं होगा, तो ये ध्यान दें आप। इसके बाद आपको सो पर क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार यहाँ पर भी आपको उन स्टूडेंट की यहाँ पर नंबरिंग कर देनी करेक्ट क्वेश्चन की और यहाँ पर जो आपको ग्रुप सजेस्ट कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आपको जो shala darpan staff login है उस पर baseline assessment के नंबरों की फीडिंग किस प्रकार करनी है उसकी पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप मैंने पूरी जानकारी देने का प्रयास किया। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी, जानकारी अच्छी लगी तो लाइक शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि ऐसी लेटेस्ट जानकारी मैं आपको लगातार देता रहता हूँ। धन्यवाद दोस्तों।